Good afternoon everybody, welcome to CURIOUSMINDS. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक पोएम जो कि TulipSeries बुक 9 की है, CART DRIVER, और ये लिखी है पद्मा सचदेव जी ने। अब देखिए, इसको स्टार्ट करने से पहले ये एक रिकमेंडेड पोएम है, ठीक है, इसीलिए हम ये पोएम पढ़ा रहे हैं पहले। तो अगर आपको कुछ और चैप्टर, कुछ और प्रोज, पोएम कुछ भी पढ़ना है, प्लीज़ राइट टू अस, और अगर आप रिकमेंड करेंगे तो हम उस पर वीडियो जल्दी बना पाएंगे, ठीक है। और अगर आपको चाहिए कि हम क्वेश्चन आंसर्स पढ़ाएं तो ऐसा भी पॉसिबल है, बट इसके लिए आपको हमें बताना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, और आपकी जो सपोर्ट हमें मिलती रहती है, thanks a lot for that. और, um, विदाउट एनी फर्दर do अब हम स्टार्ट करते हैं इस पोएम को समझना। तो ये लिखा है पद्मा सचदेव जी ने और ये एक डोगरी पोएट हैं। इनका काम बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है डोगरी लिटरेचर में और बहुत ज़्यादा सराहाया भी जाता है, ठीक है। तो ये जो पोएम है ना, this poem is about the love a mother has for her children. ये पोएम बेसिकली बात करती है माँ के प्यार पर। It's an eerie atmosphere that creates fear and dread. Eerie होता है कि बहुत भयानक सा माहौल है, ठीक है, और उस भयानक से जो माहौल में क्या हो गया है, डर का माहौल है, भय का माहौल है। It's a tussle between the love mother has for her own self and the love she has for her children. और टसल क्या होता है, एक लड़ाई, ठीक है, एक जैसा एक संघर्ष है, एक लड़ाई है कि उस जो माँ की, जिस माँ की ये बात कर रही है, उस माँ का प्यार अपने लिए, उस माँ के खुद के लिए, और उस माँ का प्यार अपने बच्चों के लिए, ठीक है। तो देखिए आगे चलते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हमें जैसे समझ आ ही गया है कि इसका जो सेंट्रल आइडिया है ये बात करेगा माँ के प्यार पर। तो ये बेसिकली जो प्यार उसके, उसका जो प्यार है जो उसके बच्चों के लिए है, ठीक है, तो हम समझने की कोशिश करते हैं। पहले हम थोड़ा सा पढ़ेंगे और फिर हम उसको समझेंगे। In the fearful silence of the forest I hear the sound of paws of a careful bulbul. तो fearful silence of the forest मतलब बहुत ही शांति है, कोई आवाज़ नहीं है। तो ये जो पोएट हैं ये कहती हैं कि उनको, उनको आवाज़ सुनती है बुलबुल की, उन, उसके पाँव की आवाज़ सुनती है, ठीक है, क्योंकि जो जंगल है वो बहुत ही ज़्यादा शांत है। Out in the night shaking the feathers on his head to find food for its four little ones hungry in the nest. तो उनको जो रात का समय है, ठीक है, और जंगल में बिल्कुल कोई आवाज़ नहीं है, उनको बुलबुल के पाँव की आवाज़ सुनती है। तो वो कहते हैं कि वो जो बुलबुल है वो उस अपने चार बच्चों के लिए खाना खोजने के लिए निकल रही है, और जो उसके बच्चे हैं वो हंग्री इन द नेस्ट है, मतलब वो भूखे हैं, और जो उन्होंने अपना घोंसला बनाया है वहाँ पे हैं, भूखे हैं, और ये बुलबुल उनका खाना लेने के लिए निकल रही है।
Moving slowly, afraid, its ears pricked to pick sound, some sound somewhere. तो वो बहुत, जो बुलबुल है उसकी बात हो रही है, ठीक है, जो माँ है बुलबुल, मदर बुलबुल, तो वो बहुत ही हौले चल रही है, डर के चल रही है, लेकिन एकदम जो उसके कान है ना, प्रिक्ट का क्या मतलब होता है, जैसे कान खड़े हो जाते हैं ना, क्योंकि उसको कोई आवाज़ सुनती है तो वो देखना शुरू हो जाती है। With a grain in its beak it hastens to the nest. अब उसकी जो बीक है, जो चोंच है, उसमें उसने कुछ पकड़ लिया है, ठीक है, एक दाना है जो वो अपने बच्चों को खिलाना चाहती है और वो बहुत जल्दी में कहाँ जाना चाहती है, घोंसले के पास जाना चाहती है। Its twittering fledglings do not know the forest is in the throes of fear. Twittering fledglings कौन होते हैं? जो छोटे बच्चे होते हैं बुलबुल के, ठीक है। ट्विटरिंग क्या होता है? चहचहाना, जैसे कि बर्ड्स करती हैं। तो वो चहचहा रही हैं, ठीक है, और उन्हें जो छोटे बच्चे हैं वो तो चहचहा रहे हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि जो फॉरेस्ट है ना वो बहुत ही भय में है, वो डरा हुआ है, लेकिन वो दे कंटिन्यू चॉपिंग, वो चहचहाती रहती हैं। अब हमें पता लगेगा कि जो जंगल है वो इतना डरा क्यों है। The bulbul trembles, moves with his head raised, alert all ears. तो वो डर जाती है जो बुलबुल है और वो देखती है कि क्या हो रहा है, बिल्कुल अलर्ट, अपने सारे कान खोल के। Suddenly there is a sound of wheels, the sound of dry leaves crackling. तो उसको एकदम क्या होता है, जो व्हील्स होते हैं ना, जो पहिए, उसकी जो आवाज़ उसे सुनाई देती है, जो पत्ते हैं, जो सूखे पत्ते होते हैं उनकी भी आवाज़ होती है, उसे वो भी सुनाई देती है। The sound rising and subsiding, मतलब कभी आवाज़ ऊपर हो रही है, कभी नीचे जा रही है। The bulbul hides itself in the bushes, वो क्या करती है, पास की एक झाड़ के पीछे जाके छुप जाती है। तो वो क्या देखती है, it sees a bullock cart laden with goods. Bullock cart क्या होता है, टांगा, जिसमें बहुत ही ज़्यादा सामान भरा हुआ है। बुलक्स मूविंग बाय देमसेल्व्स, और जो आगे उसने रखे हैं, ठीक है, बुल वगैरह, बैल वगैरह, वो खुद चल रहे हैं, उनका जो सर है वो नीचे है, जो ड्राइवर है जो उसको चला रहा है वो सो चुका है। The driver asleep, snoring, मतलब खराटे मार रहा है। आईज जो हैं उसकी कवर्ड हैं, किससे, जो उसका, जो उसने पगड़ी पहनी है ना उसके एंड से, ठीक है। What if the cart stumbles, अब ये बुलबुल की सोच है। स्टम्बल्स का क्या मतलब होता है, गिरना। तो वो कहती है, वो सोच रही है कि, कि अगर ये जो टांगा है अगर वो गिर गया तो।
और जो CART DRIVER है, ठीक है, अगर उसका जो हुक्का है वो भी गिर गया तो, क्योंकि हमने बोला ना कि सूखे पत्तों की आवाज़ है, तो जो फॉरेस्ट है उसमें तो आग लग जाएगी अगर उसका हुक्का गिर गया। तो वो इमेजिन करती है फॉरेस्ट को कि जंगल को आग लग गई है, वो भागना चाहती है अपने घोंसले की तरफ, ठीक है, कि वो अपने चार बच्चों को बचा पाए, लेकिन डर के मारे वो अपनी जो लेग्स हैं, जो अपने पाँव हैं, ठीक है, वो उठा नहीं पाती है। It imagines the forest on fire, wishes to run towards its nest, भागना चाहती है, to save its young ones, अपने बच्चों को बचाने के लिए, but can not lift its legs out of fear, but वो अपने पाँव उठा नहीं पाती है, ठीक है। तो इसमें है कि वो जो मदर बुलबुल है, ये स्टोरी पूरी इसी के लिए है कि एक माँ का प्यार अपने बच्चों के लिए और ख़ुद के लिए, क्योंकि वो जाना चाहती है लेकिन वो डरी हुई है, इसीलिए उसके पाँव नहीं उठ रहे हैं। ये एक बहुत इजी पोएम है, मुझे लगता है कि आपको समझ आ गई है। अगर आपको नहीं आई है, अगर आपको क्वेश्चन आंसर समझने हैं, please write it in the comment section. और इसके बाद हम पढ़ेंगे ग्लॉसरी, तो आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं। Prick, twitter, fledglings, in the throes, crackling, snore, stumble. तो इसके बाद ये थोड़े से क्वेश्चन आंसर्स हैं। I hope आप ये खुद कर पाएंगे, क्योंकि मुझे लगता है आप समझ चुके होंगे। तो एक बार और रिवाइज़ कर लेते हैं कि ये पूरी जो पोएम है ना, ये है एक बुलबुल के ऊपर। जो बुलबुल है, जो पोएट है, ठीक है, वो कहती हैं कि बुलबुल बिल्कुल दबे पाँव जा रही हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने चार बच्चों को खाना खिलाना चाहती है और वो बहुत हौले जा रही है, बहुत डरी हुई जा रही है, लेकिन उसे एकदम उसे खाना मिल भी जाता है। वो वापस अपने घोंसले की तरफ जाना चाहती है, लेकिन होता क्या है, उसे आवाज़ आती है। आवाज़ किस चीज़ की आती है? उसे एक टांगे की आवाज़ आती है, ठीक है, जो उस पे जो इंसान बैठा है वो सो चुका है, वो खराटे मार रहा है, तो उसे डर लग जाता है कि अगर ये जो हुक्का है जो उस इंसान के पास है, अगर वो गिर गया तो जंगल में आग लग जाएगी। तो वो चाहती है कि वो भागे, अपने चार बच्चों को बचाए, लेकिन वो इतनी डर चुकी होती है कि वो अपना पाँव नहीं उठा पाती है। तो this is it for the poem. I hope आपको ये पोएम समझ आई होगी। तो we'll come back with a new video very soon. तो looking forward to all the support. तब तक के लिए आप प्लीज़ कमेंट करते रहें, रिकमेंड करते रहें, पढ़ें। Stay safe, stay home and studyhard. Thank you.